Hi everyone, welcome back to my channel. और मेरे चैनल का नाम है Varsha Beauty care. आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ ये traditional Indian wedding makeup look. इस मेकअप लुक को वैसे तो दोस्तों आप किसी भी ओकेजन पर कर सकती हैं और अगर आप चाहें तो इस मेकअप लुक को किसी भी पूजा पाठ के कार्यक्रम में भी आसानी से कर सकते हो और बहुत ही एलिगेंट लुक लगता है ये। और नई दुल्हन भी इस मेकअप लुक को आसानी से कर सकती है। अगर आपकी अभी भी नई नई शादी हुई है तो भी आप इस मेकअप लुक को बहुत आसानी से कर सकती है। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं मैंने इस मेकअप लुक को कैसे किया है। और हाँ, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले अपने मेकअप को फिक्स करने के लिए मेकअप फिक्सर स्प्रे कर रही हूँ अपने फेस पर, ताकि मेरा मेकअप जो है वो लॉन्ग लास्टिंग बना रहे। यहाँ पर बेस के लिए मैं ये यूज़ कर रही हूँ white tone क्रीम। आप देख सकते हो मैंने ये लगा ली है, अच्छे से ब्लेंड कर ली है। आप फिंगर की हेल्प से भी ब्लेंड कर सकते हो और आप ब्रश की हेल्प से भी इसे अप्लाई कर सकते हो। तो यस, यहाँ पर मैंने लगा लिया है। अब मैं यहाँ पर लगा रही हूँ पतंजलि की सौंदर्य एलोवेरा जेल। ये भी एज अ प्राइमर बहुत अच्छा काम करती है। अफोर्डेबल प्राइस पर मिलने वाला प्राइमर भी आप इसे बोल सकते हो। और यहाँ पर मैं Wet n Wild photo focus foundation mix कर कर अच्छे से अपने फेस पर अप्लाई कर लूँगी। इसमें मैंने स्विस ब्यूटी की फाउंडेशन क्रीम मिक्स की है। तो यहाँ पर मैंने दोनों को अच्छे से मिक्स कर कर अप्लाई कर लिया अपने फेस पर। अब मैं इसे डैम्प ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। आप चाहें तो ब्रश की हेल्प से भी ब्लेंड कर सकते हो और फिंगर की हेल्प से भी, जैसे भी आपको सही लगता है उसके अकॉर्डिंगली आप ब्लेंड कर सकते हो। तो जब भी आप फाउंडेशन या सीसी क्रीम, कोई भी बीबी क्रीम अप्लाई करते हैं, उसे अच्छे से ब्लेंड कीजिए, अच्छे से प्रॉपर टाइम दीजिएगा ब्लेंड करने में। इससे आपका मेकअप जो है फ्लॉलेस दिखता है। अब मैं यहाँ पर पर्पल के कॉम्पैक्ट पाउडर से इसे सेट कर लूँगी अच्छे से। और समर्स में कॉम्पैक्ट पाउडर बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, या लूज़ पाउडर की हेल्प से भी आप इसे सेट कर सकते हो। इसके बाद मैं मैक का कंसीलर अप्लाई कर रही हूँ और इसे भी मैं एक फ्लैट फाउंडेशन ब्रश की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। गाइज़ ये ब्रश मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है कंसीलर को ब्लेंड करने के लिए, बहुत ज़्यादा अच्छा ब्रश है ये, बहुत ही ईजिली ब्लेंड हो जाता है आपका कंसीलर इस ब्रश की हेल्प से। इसे भी मैं कॉम्पैक्ट पाउडर की हेल्प से अच्छे से सेट कर लूँगी। नेक्स्ट मैं यहाँ पर लगा रही हूँ मैक की आईब्रो पेंसिल और इसकी हेल्प से मैं अपनी आईब्रोज़ को फिल कर लूँगी। और गाइस ये ब्लैक कलर की पेंसिल है। जब भी आप ब्लैक कलर की आईब्रो पेंसिल यूज़ करते हैं ना तो बहुत ही ध्यान से यूज़ कीजिएगा, बहुत ही केयरफुली, क्योंकि ब्लैक कलर बहुत ज़्यादा अगर आप अप्लाई कर लेंगे तो बहुत ही हार्श दिखती है वो आपकी आईब्रोज़, ऐसा लगता है जैसे नकली आईब्रोज़ लगा ली हो। तो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो मैं भी बहुत ही हल्के हाथों से इसे फिल कर रही हूँ और इसे मैं स्पूली की हेल्प से सेट कर लूँगी अच्छे से आईब्रोज़ को।
इसके बाद मैं यहाँ पर लगा रही हूँ मार्स आई शेडो पैलेट से ये ऑरेंज शेड। इसे मैं as a transition shade use करूँगी और अपनी क्रीज लाइन पर अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी लगाते हुए। आप देख सकते हो ब्लेंडिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, इसलिए अपने आई शेडो को भी अच्छे से ब्लेंड करिएगा, अच्छे से टाइम दीजिए ब्लेंडिंग में। इसके बाद मैं ये टेपर ब्रश की हेल्प से आप देख सकते हो ब्लैक कलर का आई शेडो लूँगी सेम पैलेट से और इसे आउटर we पर लगाऊंगी। इस तरीके के जो ब्रश होते हैं ना, उसे आउटर we पर आप अच्छे से आई शेडो अप्लाई कर सकते हो, बहुत ही अच्छी शेप आती है आपकी आईज़ की। तो आप देख सकते हो इस तरीके से वी शेप में आई शेडो जब आप अप्लाई करते हो ना तो बहुत अच्छा दिखता है लुक आपका, और इस तरह के ब्रश से आप ईजिली अप्लाई कर सकते हो। गार्नियर का मिसेलर वाटर लिया है और इसे एक्स्ट्रा जो भी आई शेडो मेरी आईलिड पर लगा हुआ है इनर कॉर्नर्स में, उसे मैं रिमूव कर लूँगी। आप भी इस प्रोसेस को कर सकते हैं, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। इसके बाद मैं एक स्मॉल फ्लैट ब्रश की हेल्प से कंसीलर को अप्लाई करूँगी। जहाँ से भी मैंने क्लीन किया था आई शेडो, बस उतने ही हाफ आईलिड पर और इनर कॉर्नर्स में मैं इस कंसीलर को अप्लाई कर रही हूँ, ताकि इसके बाद जो भी मैं शिमर आई शेडो अप्लाई करूँ वो अच्छे से स्टिक हो जाए और बहुत ही खूबसूरत दिखे। अब मैं Mars shimmer eye shadow palette से ये ऑरेंज शेड लूँगी, ये शिमर आई शेडो है, और इस ऑरेंज शेड को मैं अपने इनर कॉर्नर्स में इस तरीके से अप्लाई कर लूँगी। जहाँ भी मैंने कंसीलर को अप्लाई किया था तो मैं फिंगर की हेल्प से अप्लाई कर रही हूँ, आप चाहें तो ब्रश की हेल्प से भी अप्लाई कर सकते हो। बहुत ही ईजी है गाइस, 2 या 3 स्टेप में आप इस लुक को आसानी से कर सकते हो। ट्राई करते रहेंगे तो आप भी एक दिन एक्सपर्ट हो जाएंगे मेरी तरह। वैसे मैं भी बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट नहीं हूँ, अभी तो बहुत कुछ सीखना बाकी है। तो अब मैं ये गोल्डन कलर का शेड लूँगी और इसे भी मैं सेम ऑरेंज कलर के शेड में मिक्स करते हुए इस तरीके से अप्लाई कर लूँगी एक बार और उसी शेड के ऊपर। तो आप देख सकते हो कितना पिगमेंटेड शेड है और बहुत ही ब्यूटीफुल लग रही है आइज़। और अगर आपको ऐसा लगता है फिंगर की हेल्प से थोड़ा बहुत कहीं पर रह गया है लगाना, तो आप उसे ब्रश की हेल्प से भी फिल कर सकते हो शिमर आई शेडो को। अब मैं यहाँ पर मेबलिन का काजल एज आ आईलाइनर अप्लाई करूँगी। तो इस तरीके से मैं मेबलिन के काजल से पहले आईलाइनर लगाऊंगी, मेबलिन का मस्कारा अप्लाई करूँगी। और मैं यहाँ पर आज फॉल्सीज वियर नहीं कर रही हूँ फ्रेंड्स, मुझे ऐसे ही ये लुक अच्छा लग रहा है। वैसे बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप चाहें आपको पसंद हो लगानी फॉल्सीज तो आप लगा सकती हैं फॉल्स आई लैशेस भी। और मैं यहाँ पर मस्कारा के ही बस 1 से 2 कोट अप्लाई कर लूँगी।
अब मैं यहाँ पर जैकलिन हिल पैलेट से अपने फेस को कंटोर कर रही हूँ। इसमें से मैं जो डार्क ब्राउन शेड है उसे लूँगी और ओवल ब्रश की हेल्प से मैं अपने फेस को यहाँ पर कंटोर कर रही हूँ। इससे कंटोरिंग बहुत अच्छी होती है, मुझे बहुत अच्छा लगता है इससे कंटोर करना फेस को। और हाँ फ्रेंड्स, इस ब्रश का रिव्यू मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पर शेयर किया हुआ है, तो आप एक बार मेरी वीडियो की प्लेलिस्ट को चेक कर लीजिएगा। अब मैं यहाँ पर स्विस ब्यूटी ब्लश पैलेट से ये ब्लश अप्लाई कर रही हूँ और सेम पैलेट से ही मैं हाईलाइटर भी अप्लाई कर लूँगी। और हाँ फ्रेंड्स, बहुत जल्द मैं आपके साथ purple shopping haul again share करने जा रही हूँ। जी हाँ, मैंने पर्पल से कुछ सामान ऑर्डर किया था, बस वो अभी कुछ दिनों में आ जाएगा, तो मैं पर्पल शॉपिंग हॉल भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। मैंने कुछ न्यू प्रोडक्ट परचेज़ किए हैं और वो भी आप बहुत जल्द देख पाएंगे। इसके बाद मैं इनर कॉर्नर्स में भी हाईलाइटर को अप्लाई कर रही हूँ। यहाँ पर अपने ब्रो बोन पर और इनर कॉर्नर्स में हाईलाइटर को अप्लाई कर लिया है, आप देख सकते हो। और हाँ फ्रेंड्स, आपने जितनी भी रिक्वेस्टेड वीडियो के लिए मुझे बोला है गाइस, जितना भी रिक्वेस्ट आपने मेरे साथ वीडियो की है, बहुत जल्द मैं शेयर करूँगी। रिक्वेस्टेड वीडियो बहुत जल्दी लेकर आने वाली हूँ, तो प्लीज़ फ्रेंड थोड़ा सा पेशेंस रखिएगा। अब मैं यहाँ पर मेकअप फिक्सर को लगा लूँगी अपने मेकअप को अच्छे से फिक्स करने के लिए। और अब मैं यहाँ पर लगा रही हूँ ये ऑरेंज कलर का शेड। और हाँ फ्रेंड्स, हो सकता है कि आपको कैमरा में ये जो शेड है ना थोड़ा बहुत शायद चेंज नज़र आए, तो प्लीज़ माइंड मत कीजिएगा, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है और मेरे साथ तो ज़्यादातर ऐसा ही होता है कि कैमरा में ना मतलब कलर चेंज हो जाते हैं। ऑरेंज शेड है बिल्कुल मेरी साड़ी के साथ का, तो हो सकता है आपको शायद थोड़ा बहुत चेंज नज़र आए। अब मैं और हमेशा की तरह भूल जाती हूँ एंड में <laughs> काजल या मस्कारा लगाना, पता नहीं क्यों। तो यहाँ पर मैं काजल अप्लाई कर रही हूँ, क्योंकि ट्रेडिशनल जब आप इंडियन लुक करते हैं ना तो उसमें काजल बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि जब आप 16 श्रृंगार भी करते हैं तो काजल बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है और हमारे इंडियन कल्चर में तो ख़ास तौर से ये ज़रूरी माना जाता है। तो यहाँ पर मैंने काजल भी अप्लाई कर लिया है, थोड़ा सा मैं इसे स्मच कर लूँगी पेंसिल ब्रश की हेल्प से, आप देख सकते हो। सो गाइज़, ये है मेरा फाइनल लुक।